omshanti. सत्रह फरवरी के श्रोतान में आपका स्वागत है। हमारी बुद्धि जो है मेरेपन के फेरे में होती है। मेरापन में मेरी चीज़ें, मेरी वस्तुएँ, मेरा शरीर, मेरी प्रॉपर्टी, मेरा आइडिया, मेरे thoughts, मेरे टैलेंट्स, बहुत कुछ आ जाता है। सोचिए ज़रा। और इसी में अभिमान आता है और इसी कारण से हम गिरते हैं। तो बुद्धि को मेरेपन के फेरे से निकाल उलझनों से मुक्त रहने वाले न्यारे ट्रस्टी भवा। न्यारे डिटैच और ट्रस्टी मतलब मैं सिर्फ संभालने के लिए हूँ, मेरा कुछ भी नहीं है। टैलेंट्स भी मेरे अपने नहीं, परमात्मा ने दिए हैं इस रंगमंच पर उन टैलेंट्स को यूज़ करके खेलने के लिए, वो मेरे नहीं है। क्योंकि हम परमात्मा की रचना है तो टैलेंट्स भी उनके दिए हुए हैं। लेकिन मेरे समझ लिया, मेरा आइडिया देखा, मेरी सोच देखी या मेरा टैलेंट देखा, मेरे को आता है सब कुछ करना देखा, तो वहाँ पर फिर हम और को नीचे दिखाना शुरू करते हैं, जेलसी क्रिएट करते हैं और फिर तुलनाएं आती हैं और फिर हम अकेलेपन महसूस करते हैं। सब कुछ परमात्मा का दिया हुआ है। जब बुद्धि कहाँ भी उलझन में आती है तो समझ लो ज़रूर कोई ना कोई मेरापन है। मेरापन मतलब कि मैंने बोला था ना, मेरा आइडिया है ना, मेरी सोची होती, मेरी बात मानी होती, तो वहाँ पे उलझन आ जाती है। जहाँ मेरा आया वहाँ बुद्धि का फेरा हुआ। बुद्धि फिर अलग अलग डायरेक्शन में जाएगी, प्रॉब्लम्स ढूंढेगी, नेगेटिविटी ढूंढेगी। शुभ चिंतन और शुभ चिंतक नहीं बन पाएंगे तब हम, ना हम सिचुएशन के बारे में शुभ चिंतन कर पाएंगे और ना किसी के प्रति शुभ चिंतक हो पाएंगे। बुद्धि फेरे में आ जाएगी। गृहस्थी बनकर सोचने से गड़बड़ होती है। गृहस्थी बनकर सोचना मतलब क्या हो गया, मैं पिता हूँ, मैं माँ हूँ, मैं भाई हूँ, बहन हूँ, मैं पति हूँ, मैं पत्नी हूँ, होती है। इसलिए बिल्कुल न्यारे और ट्रस्टी बन जाओ। ये सब आत्माएं जो भी परिवार में हैं, ये परमात्मा के बच्चे हैं। मुझे आत्मा समझ करके अपना रोल प्ले करना है। ये मेरापन, मेरा नाम खराब होगा, मेरी गलानी होगी, मेरे परिवार का क्या होगा, मैं बेटा हूँ, मैं माँ हूँ या मैं पति हूँ, है ना, मैं परिवार का हेड हूँ, मेरा नाम बदनाम हो जाएगा। ये सोचना ही उलझना है। तो उलझना मतलब कि हम अगर सोचें कि ये मेरे लोग हैं, ये मेरे लोग ने ऐसा किया तो मेरा नाम खराब हुआ, ये मेरापन, ये छोड़ दो। हर आत्मा अपना पार्ट लेके आइए। किसी के कुछ करने से दुनिया के हिसाब से अगर वो आपको कहते हैं कि देखो तुम्हारे बच्चे ने क्या किया, देखो तुम्हारे पति ने क्या किया, देखो तुम्हारी पत्नी ने क्या किया, छोड़ दो। उनसे अटैचमेंट, वो न्यारापन रखना है। वो उनके कर्म है, हमारे अपने कर्म हैं। अकेले आते अकेले जाएंगे, उसमें उलझना नहीं है। नहीं तो अच्छा मेरी माँ को ऐसे बोला, अच्छा मेरे पिता को ऐसे बोला, मेरे भाई को ऐसे बोला, तो ये मेरापन आ गया। फिर जितना सुलझाने की कोशिश करेंगे उतना उलझते जाएंगे, क्योंकि हम फिर या तो क्रोध इस्तेमाल करेंगे या हम मैनिपुलेशन इस्तेमाल करेंगे, हम कोई नेगेटिव चीज़ इस्तेमाल करेंगे। लेकिन अगर हम बिल्कुल न्यारे हो जाएंगे तो फिर हम सही डिसीजन ले पाएंगे। इसका मतलब ये नहीं कि कोई अगर कोई गलत कर रहा है तो आप उसको देखते रहो साक्षी होकर के। इसका मतलब ये हुआ कि उस समय बदले की भावना, अहंकार, ईर्ष्या, घृणा, नफरत, ये सारी चीज़ें ना हो। वो ना होने के लिए मेरेपन को तोड़ना पड़ेगा।
नहीं तो आप देखिए जितनी भी आजकल मूवीज़ बनी है, मेरी माँ को ऐसे बोला, मेरे पिता को ऐसे बोला, तुमने ऐसे, तो सब कुछ वहाँ पे मेरापन सिखाया था, बॉडी कॉन्शियसनेस। वो सब मेरे नहीं हैं, कुछ समय के लिए हैं, तो ट्रस्टी हो गए हम। वो सब मेरे साथ में पार्ट प्ले करने आए, लेकिन मेरे नहीं हैं। कितना डिफरेंस है। मेरे साथ पार्ट प्ले करने के लिए आए हैं इस ड्रामा में, लेकिन वो मेरे नहीं हैं। तो आपकी भावना चेंज हो जाती है और उलझन कम हो जाती है। उतना उलझते जाएंगे, इसलिए ट्रस्टी बन इन उलझनों से मुक्त हो जाओ। मैं उनको संभालने के लिए केवल हर कोई अपनी आत्मा अपना अपना पार्ट लेके आइए, अपना अपना ड्रामा में खेल खेलेगी, जैसे कर्म करेगी वैसे ही करेगी। मेरा काम है समझाना, उसके बाद में करना ना करना उनके ऊपर है। मैं राइट भी हो सकती हूँ आत्मा, रॉन्ग भी हो सकती हूँ आत्मा, लेकिन अगर मैं परमात्मा से शक्ति लेकर के नेगेटिव वीड्स, अहंकार को हटा करके, परमत और मनमत को हटा करके अगर मैं किसी को निर्णय देती हूँ, देन हो सकता है वो निर्णय मेरा राइट होगा और उसको मैं गाइडेंस राइट कर रहा हूँ या कर रही हूँ, तो मैं अपना पार्ट राइट प्ले कर रही हूँ आत्मा। लेकिन अगर मैं अभिमान वशा करके, क्रोध वशा करके किसी को डिसीजन देती हूँ आत्मा कि ये कर दे वो कर दो, तो फिर गड़बड़ हो जाएगी। भगवान के बच्चे कभी उलझनों में नहीं आ सकते, लेकिन भगवान का बच्चा कैसे बनना है उसके लिए कनेक्शन ज़रूरी है। नहीं तो मनमत चलेगी, परमत चलेगी, शुभ चिंतन गायब हो जाएगा, शुभ चिंतन खत्म हो जाएगा और हम गड़बड़ करेंगे। omshanti.